This is anirudh walia और chemical kinetics में आज जो टॉपिक स्टार्ट हो रहा है, यूं मान लीजिए पूरी chemical kinetics की जान है ये टॉपिक। क्या है first order reaction. ऐसा कोई आज तक की हिस्ट्री में कोई ईयर नहीं रहा जहां से chemical kinetics में फर्स्ट ऑर्डर से कोई क्वेश्चन ना पूछा गया हो। तो आज अपन इसको डिटेल में पढ़ने वाले हैं chemical kinetics को दोस्तों। और इससे पहले बता देता हूं कि सर पहले के चैप्टर्स देखो, पहले के सारे चैप्टर्स मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया, सब अपलोडेड है। सॉलिड स्टेट हो, Liquid solution हो, केमिस्ट्री हो, Electrochemistry हो, हर चीज़ अवेलेबल है। आइए स्टार्ट कर रहे हैं first order reaction को। ईमानदारी से दोस्तों सारे notes बनाते रहना, हर चीज़ बच्चों आप तक पूरी पूरी डिटेल में पहुंचाने की कोशिश कर रहा हूं थ्रू my YouTube channel. तो आइए दोस्तों स्टार्ट कर रहे हैं first order reaction. मान लो कोई एक रिएक्शन है, ए से प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो रही है, रिएक्टेंट प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो रहा है, तो क्या मैं ऐसा बोल दूं कि T equals to 0 पर इसकी कोई कंसंट्रेशन रही होगी A, जिसको मैं इनिशियल कंसंट्रेशन बोल रहा हूं C naught। T equals to T पर सर A में से कोई चीज खत्म हो गई होगी, X amount कम हो गया होगा, जितना अमाउंट कम हुआ उतना ही फॉर्म हुआ होगा। तो क्या मैं A minus x को CT के बराबर लिख दूं? CT is what? Zero order reaction में लास्ट क्लास में बात की थी ना, CT क्या है? T time के बाद की कंसंट्रेशन। इनिशियल A concentration लिया, T time के बाद A minus x बच गया। क्या ये बात लिखने में किसी को दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं। आइए मैं डेरिवेशन को स्टार्ट करने जा रहा हूं दोस्तों। क्या मैं रेट को ऐसा लिख दूं? सर थर्ड लेक्चर में आपने बताया था rate equals to K concentration raise to the power order, A की concentration raise to the power order 1। First order की बात कर रहा हूं तो क्या ऑर्डर 1 लिख दूं? हाँ लिख दीजिए। क्या ए रिएक्टेंट है, क्या रिएक्टेंट के रिस्पेक्ट में minus D A by D T लिख सकता हूं क्या? Minus D A by D T reactant के रिस्पेक्ट में, हाँ पहले आपने सिखाया है, equals to K concentration of A। क्या इतनी बात लिखने में किसी को दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं दोस्तों। ए कंसंट्रेशन है क्या? अरे भैया ए कंसंट्रेशन किसी टी टाइम पे बात कर रहा हूं तो क्या ए की कंसंट्रेशन और कुछ नहीं ए माइनस एक्स है, और कुछ नहीं सी टी है। ए की कंसंट्रेशन टी टाइम के बाद की बात हो रही है तो क्या मैं ये बात लिख सकता हूँ? ओके ओके, अब देखो मैं पूरा डेरिवेशन आप तक पहुंचाने की कोशिश करूंगा। अगली स्टेप लिखने जा रहा हूं, यहाँ पर देखना, क्या हम ऐसा बात लिख सकते हैं? देखना इस स्टेप को लिखने जा रहा हूँ, इस स्टेप को आगे। सर आप ऐसा लिख दीजिए, कंसंट्रेशन ऑफ ए की जगह A minus x upon D T is equals to K into A minus x. क्या ये बात लिखने में किसी को दिक्कत? नहीं सर, ये वाली बात तो लिखने में कोई दिक्कत नहीं। अब भैया differentiation of A minus x, differentiation of A minus x, A तो कांस्टेंट है, ए कांस्टेंट है, एक्स वेरिएबल है, तो क्या मैं ऐसा लिख दूं कि सर प्लस डी एक्स हो गया, ये प्लस डी एक्स हो गया है, एक्स का differentiation with respect to D क्या वो डी एक्स हो जाएगा। अब सर ये ए माइनस एक्स को नीचे ले लीजिए, ए माइनस एक्स को नीचे ले लीजिए, डी टी को इधर ले जाइए, क्या डी टी लिख दूं? क्या के डी टी लिखने में किसी को दिक्कत? D x upon A minus x K D T लिखने में किसी को दिक्कत?
अब देखना करने क्या जा रहा हूँ। अब देखना इस प्लस साइन को यहाँ से ऐसे हटाया और दोबारा लिखता हूँ यहाँ पर के डी टी को थोड़ा सा सुंदर सुंदर, के डी टी के डी टी। सर अब इंटीग्रेट कर दीजिए, कहाँ से कहाँ तक, इनिशियल कंसंट्रेशन 0 कहाँ तक जा रहे हैं सर, x तक जा रहे हैं। भाई इनिशियली तो कुछ बना ही नहीं था, तो 0 कहाँ तक बन गया, कितना प्रोडक्ट बन गया, x बन गया। तो 0 से x तक की बात लिख दूं, क्या इंटीग्रेट कर दूं? टाइम जब कुछ नहीं बना था तो टाइम इनिशियली 0 था, टी टाइम पे कितना बन रहा है x, तो x लिख दीजिए। क्या ये बात लिखने में किसी को दिक्कत नहीं? नहीं sir. Dx upon a minus x का इंटीग्रेशन, अरे sir minus l n a minus x लिख दूं क्या, क्या minus x l n a minus x लिख दूं? कैसे? क्या आपने को ये बात पता है dx upon x का इंटीग्रेशन क्या होता है सर, ln x होता है। ठीक है, अब यहाँ माइनस आगे आ रहा है तो क्या मैं माइनस भी लिख दूँ आगे? क्या I hope इतनी बात तो सबको समझ में आ रही होगी। ओके दोस्तों, अब क्या मैं लेफ्ट लिमिट कहाँ से, लिमिट की बात भी कर लेते हैं। क्या सर इसकी लिमिट 0 से x है, और सर ये क्या हो गया, सर ये तो kt हो गया सिंपली, ये तो क्या हो गया यहाँ, सॉरी इसको यहाँ पे 0 से t लिखिए, 0 से t, x नहीं यहाँ पे t आएगा, 0 से t। I hope इतनी बात समझ में आ रही होगी। हाँ, अब देखना मैं क्या लिखने जा रहा हूँ, ln a minus या a upon a minus x लिख देता हूँ इक्वल्स टू kt। कैसे लिखा मैं शॉर्ट में बता देता हूँ साइड में। क्या हमने जब ऊपर लिमिट डाली होगी, क्या हमने ऊपर जब लिमिट डाली होगी x की जगह एक बार x डालेंगे तो क्या बनेगा sir, a minus x minus, बाहर एक माइनस तो पड़ा ही है, माइनस x की जगह जब 0 डालूंगा तो क्या कुछ ऐसा बनेगा ln a। Sir minus अंदर ले जाइए तो क्या minus a minus x plus ln a बच गया क्या? तो सर ये तो ln a upon a minus x लिख सकता हूँ क्या इस चीज़ को? दोस्तों बता दीजिए इस चीज़ को लिखने में किसी को दिक्कत यहाँ तक? हर स्टेप ईमानदारी से देखते चलना, हर चीज़ आप तक पहुँचने की कोशिश होगी। ओके डियर, अब मैं देखो इरेज करने जा रहा हूँ, आगे बढ़ रहा हूँ अगली स्क्रीन पे, और यहाँ ये वाले एक्सप्रेशन को दोबारा यूज करूंगा। देखना मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ, सर आप लिख दीजिए ln a upon a minus x को मैं लिख देता हूँ kt। सारा थ्योरी डिटेल में दूंगा, यूं नहीं कि खाली बस डेरिवेशन नहीं करी, खाली फॉर्मूला बता दिया, यूज कर लो बस सवाल खत्म, नहीं यार ये काम मुझे पसंद नहीं। हर चीज आप तक सही सही एक्यूरेट और ईमानदारी से पहुंचाने की कोशिश कर रहा हूँ। क्या दोस्तों ये लिख दूं a upon a minus x equals to e की पावर के टी? क्या ये बात लिखने में किसी को दिक्कत? A upon a minus x equals to e की पावर के टी, नहीं नहीं सर ये वाली बात तो दिख गई है। ओके दोस्तों, यहाँ से जो x का एक्सप्रेशन निकल कर आएगा वो कुछ ऐसा निकल कर आता है जो याद भी रखना, e की power minus k t, x equals to a, into 1 minus e की पावर के टी। जब आप इसको रीअरेंज करेंगे तो you will get x as this one. Okay, अब ए बताओ ए क्या था? सर ए तो इनिशियल कंसंट्रेशन थी, a minus x t time के बाद की कंसंट्रेशन थी। तो क्या दोस्त इस एक्सप्रेशन को ऐसा लिख दूं, C naught upon C t equals to e की पावर के टी। दोस्तों एक्सपोनेंशियल डिक्रीज आएगा, देखना क्या C t is equals to, C t को इधर लेके गया, ई की पावर इधर लेके गया, क्या C t equals to e की पावर माइनस के टी लिखने में किसी को doubt? C t equals to e की पावर माइनस के टी लिखने में किसी को डाउट? प्लीज देख लीजिए। नहीं नहीं सर ये तो आसान है। ओके दोस्तों, तो सबसे पहला फॉर्मूला जो आपको दिमाग में रखना है C t equals to C naught e की power minus k t, and name of this formula is Wilhelmy formula. Wilhelmy formula. पहला फॉर्मूला क्या सब लोग आप यहाँ पे याद रखेंगे? हाँ सर ये तो आसान है, कोई दिक्कत ही नहीं है। ओके सर इसको तो चलो हमने याद कर लिया, जो हमारे दिमाग में भी फिट बैठ गया है, हमें इससे कोई परेशानी नहीं है। ओके, कुछ कुछ और फॉर्मूलाज की अब बात करने जाएंगे। क्या दोस्तों ऐसा बात सोचना मेरे साथ, यदि मैं इसी एक्सप्रेशन में देखना तीन चार फॉर्मूले निकल कर आते हैं जो आपको याद रखने हैं। इसी एक्सप्रेशन को चलो यूज कर लो, या तो ये वाले को। क्या सर हम इस एक्सप्रेशन को ऐसा यूज कर सकता हूं कि k is equals to, log ले रहा हूं मैं, 2.303 upon t log a upon a minus x। भाई ln x को क्या मैं ln x को ऐसा लिख सकता हूँ 2.303 log x। ये वाला प्रॉपर्टी तो अपनों को पता होगा, ln x equals to 2.303 log x, बस उसको लिख दिया है। kt बराबर था, हाँ सर ये kt बराबर देखो दिख रहा है, बढ़िया। अब मैं क्या इसी एक्सप्रेशन को थोड़ा सा और मॉडिफाई करके लिखूं तो ऐसा लिख सकता हूँ k equals to 2.303 t 2.303 upon t log C naught upon C t। सोच के देखो क्या a क्या था C naught के बराबर, a minus x क्या था ct के बराबर, तो क्या ये एक्सप्रेशन लिख सकता हूँ? जिन तीन पॉइंट्स को जो अपने को याद रखना है, जो फॉर्मूला दिमाग में रखना है, जो वेरी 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 इंपॉर्टेंट है, वो तो पहली first, the very first formula from this first order kinetics ये वाला। सेकंड फॉर्मूला जो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है C t equals to C naught e की पावर माइनस के टी, ये कभी कभी काम आएगा। ये क्या होगा, कभी कभी काम आएगा। क्या सर हम ऐसी बात कर लें, यानी एक्सपोनेंशियल डिक्रीज वाला एक्सप्रेशन first order kinetics में काम आ रहा होगा? हाँ, एक्सपोनेंशियल डिक्रीज वाला फॉर्मूला अपनों को काम आ रहा होगा। ओके दोस्तों, क्या दोस्तों हम छोटे मोटे ग्राफ बना लें? क्या छोटे मोटे ग्राफ बना लें? आइए छोटे मोटे ग्राफ्स की बात करते हैं। क्या है ग्राफ्स का नेचर? सर यदि हम ऐसा बात करें C t equals to C naught e की पावर माइनस के टी का ग्राफ कैसे बनेगा? C t versus t graph बनाने जा रहा हूँ, टी टाइम है सर। इनिशियल कंसंट्रेशन ऐसा सोचो, एट t equals to 0 पर क्या सी टी सी not के बराबर हो जाएगा? भाई t equals to 0 है, e की पावर 0 क्या होगा? 1, तो सी टी बराबर सी नॉट. मान लो ये सी नॉट है। सर जैसे जैसे टाइम इंक्रीज करेगा क्या एक्सपोनेंशियल डिक्रीज वाला करवाएगा? क्या C T versus T graph बनाने में किसी को दिक्कत? नहीं नहीं सर, कोई दिक्कत नहीं है। आइए दोस्तों, सर अगला ग्राफ, हाँ चल रहे हैं अगले ग्राफ पे। अगला एक्सप्रेशन देखना सर, अगला एक्सप्रेशन अपन लोगों ने कुछ ऐसा लिखा था कि सी टी, वापिस इसी को देखना, C T equals to C naught e की पावर माइनस के टी। मैं एल एन लेने जा रहा हूँ, ln C T is equals to ln C naught minus K T. सोच लो कैसे आया, ए इंटू बी किया तो प्लस आ गया, ई की पावर माइनस आ गया था, ई और एल एन आपस में कट गया 1। तो क्या हम ऐसा बात कर लें? सोच के देखना मैं क्या लिखने जा रहा हूँ। सर आप तो बस अब डायरेक्ट एक्सप्रेशन हमको बता दीजिए। क्या दोस्त यदि मैं ln C T versus T graph plot करूं तो क्या इंटरसेप्ट उसका ऐसा कर्व हो गया ना, y हो गया, ये c हो गया, प्लस mx, क्या स्लोप दोस्त मेरे पास, क्या स्लोप दोस्त मेरे पास माइनस के निकल कर आता है, नेगेटिव स्लोप। इंटरसेप्ट क्या है? ln C naught. I hope इतना बात समझने में किसी को कोई दिक्कत नहीं हो रही होगी। नहीं नहीं सर, ये तो आसान है, ये तो आसान है, ओके आसान है। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात, सबसे वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, अक्सर सवाल आता है, वेरी इंपॉर्टेंट बात, सर आपने जीरो ऑर्डर रिएक्शन के लिए हमें half life बताया था, क्या मैंने आपको जीरो ऑर्डर रिएक्शन के लिए half life बताया था? क्या था? यदि आप मेरी बात सुन रहे हैं तो क्या आप मुझे तुरंत फॉर्मूला लिख कर बता देंगे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में? 11 मिनट में आपके आंसर का मैं वेट करूंगा। 11 मिनट हो चुके हैं दोस्त, क्या आप मुझे बता सकते हैं कि what is the half life of the zero order reaction? What is the formula of the half life of the zero order reaction? Very very important. Sir याद तो नहीं, कहा था ना नोट साथ साथ बनाते रहना, जितना बात लिखवा रहा हूँ साथ साथ नोट्स बनाते रहना। क्वेश्चंस के लिए अलग वीडियो है, थ्योरी के लिए अलग वीडियो है, चाहे class 12 बोर्ड एग्जाम बात हो, IIT JEE हो, यानी जेई मेन हो, चाहे जेई एडवांस हो, चाहे NEET हो, हर एग्जाम के लिए वीडियोस अवेलेबल हैं, इंपॉर्टेंट हैं, ध्यान से सुनना। मैं दोबारा बता देता हूँ, half life for the first order reaction पढ़ने जा रहे हैं सर। ये वो टाइम है जिसमें रिएक्टेंट आधा कंप्लीट हो जाए या आधा खत्म हो जाए, यानी रिएक्शन आधी हो जाए। ठीक है, ठीक है। हमारे पास फॉर्मूला क्या था sir? K equals to 2.303 upon T log A upon A minus X, ऐसा था सर। या फिर हम इसको ऐसा भी लिख सकते हैं कि C naught upon C T by C T, C naught upon C T। हाँ, half life पे क्या होगा, half life पे, एट half life, आधे लाइफ पे सर टाइम तो किसके बराबर हो जाएगा, आधा time T equals to T half. ठीक है दोस्त, ठीक है। रिएक्टेंट कितना खत्म हो जाएगा या कितना बच जाएगा sir, C T C naught के बाई 2 के बराबर हो जाएगा। वहां पर भी तो किया था, आधा रिएक्टेंट खत्म हो गया ना तो आधा ही बचेगा। ठीक है, ऊपर वाले फॉर्मूले में डालो, फॉर्मूले में डालो क्या, K equals to 2.303 upon T half log C naught upon C naught by 2 लिख दूं, सोच के देखो। अब टी हाफ को इधर ले आता हूँ, के को इधर ले आता हूँ, तो T half is equals to 2.303 upon K log 2 लिख दूं। भाई 2 ऊपर चला गया, लॉग 2, लॉग 2 का वैल्यू पता होना चाहिए, लॉग 2 का वैल्यू रहता है 0.3010, लॉग 2 का वैल्यू कितना है 0.3010। क्या दोस्त एक एक्सप्रेशन जो सबसे काम का है, क्या टी हाफ का एक्सप्रेशन 2.303 इंटू 0.3010, डायरेक्ट याद रखेंगे 0.693 upon K, very very important. यानी सर टी हाफ का expression for first order reaction is 0.693 by K। Important बात क्या है, टी हाफ is, लिखना इंपॉर्टेंट में लिखो मेरे साथ, T half is independent of concentration. T half क्या है, यानी half life for first order reaction is independent of initial concentration, independent of initial concentration. के बात दिमाग रखेंगे। क्या इतनी सी बात सोचने में किसी को दिक्कत हो रही है? अभी सिर्फ थोड़ी देर में थ्योरी की ही बात करता जा रहा हूँ, थ्योरी की ही बात करता जा रहा हूँ, अभी कोई बड़ी बड़ी बातें नहीं कर रहा, बिल्कुल नॉर्मल नॉर्मल इजी इजी वाली बातें कर रही हैं। अब सुनना, अब थोड़ी सी बात सुनना, थोड़ी सी इंपॉर्टेंट बात। सर क्या बात करें? अरे मैं बता रहा हूँ ना सर, इसके बाद आपने ना उसमें ना कुछ एग्जाम्पल्स याद करवाए थे फर्स्ट जीरो ऑर्डर रिएक्शन के, कौन कौन से सर? एक आपने बताया था कि जनरली जो गैसेस का डिकम्पोजिशन है मेटल के सरफेस पे वो जीरो ऑर्डर काइनेटिक्स होता है। हाँ, तो यहाँ पर भी कुछ सेट एग्जाम्पल्स हैं जो आपको याद रखने हैं। The very first examples, heading लिखना अगली, examples of first order reaction. First order reaction के एग्जाम्पल लिखना मेरे साथ। The very first common example is radioactive decay. Generally जितने भी रेडियो एक्टिव डिके हैं वो सारे के सारे क्या हैं, first order reaction है। They always follow first order reaction या first order kinetics.
H2O2 का जो डिकम्पोजिशन है, क्या वो first order reaction है? यस, H2O2 का decomposition is first order reaction. NH4NO2 का decomposition N2 plus 2H2O, first order reaction. क्या सारा बात आप दिमाग में रखेंगे? प्लीज बता दीजिए ये एग्जाम्पल्स, कुछ कुछ सेट एग्जाम्पल्स आपको बोर्ड एग्जाम के लिए भी ये वाला बात दिमाग में जरूर रखना है। एक और एग्जाम्पल लिखना चाहूंगा, NO2 plus CO will give you NO plus CO2. Again this is a first order reaction. ये चार एग्जाम्पल, ये सारा एग्जाम्पल अपने को याद रखने का, ठीक है। अब देखना कुछ कुछ बातें, एक छोटा सा पहले क्वेश्चन से स्टार्ट कर लेते हैं। अब छोटे छोटे क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं ताकि अपने को थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आए, थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आए। मान लो for a first order reaction, मैं क्वेश्चन करवा रहा हूं पहले। For a first order reaction A से B, rate constant is 2 into 10 raised to power -3 second inverse. अब याद रखना यूनिट को देखते हुए आप पहचान पाएंगे। For a first order reaction rate constant की यूनिट क्या रहेगी? सर सेकेंड इनवर्स, आपने थर्ड लेक्चर में बता दिया था, बहुत ही बढ़िया। The rate constant is 2 into 10 raised power -3 second inverse and initial concentration is 0.01 molar. Find half life of the reaction, find half life of the reaction. Solve करें वीडियो को पॉज करते हुए तुरंत। सर half life बताना है, first order reaction है, फॉर्मूला हमें याद है 0.693 बाई के, के कितना देख लेते हैं, क्या 0.693 अपॉन 2 into 10 raised to power -3 बोल रखा है। सर ये तो 693 बाई 2 हो गया क्या, यानी ये 347 सेकंड्स निकल कर आ रहा है। This is the answer. अरे सर इनिशियल कंसंट्रेशन, अरे बेवकूफ बनाने के लिए दी थी, ये कोई काम ही नहीं आएगी। सर अभी अच्छा अच्छा आपने ही बताया था कि first order reaction में जो half life of the reaction है वो इंडिपेंडेंट है, इंडिपेंडेंट है किसके? इनिशियल कंसंट्रेशन के, यानी कंसंट्रेशन का हमें तो कोई काम ही नहीं है, कंसंट्रेशन का हमें तो कोई काम ही नहीं है। क्या इतना बात आप सीख पा रहे हैं? क्या दोस्त बता दीजिए, क्या इतना बात हम लोग सीख पा रहे हैं? एक और छोटा सा क्वेश्चन करवाएं। अरे हाँ सर, क्वेश्चन तो कितना ही करवा लो, हम कर देंगे। बहुत ही शानदार। दोस्तों क्या आप लोग अगले क्वेश्चन के लिए तैयार हैं? थ्योरी पार्ट हो गया है मेरे हिसाब से, फर्स्ट ऑर्डर काइनेटिक्स में बहुत बढ़िया बढ़िया थ्योरी के लिए है। अब कुछ कुछ बहुत सारे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करते चलते हैं। आइए कुछ कुछ बहुत पहले छोटे छोटे बिल्कुल एलिमेंट्री लेवल सवालों की बात करने जा रहे हैं, देखना मेरे साथ सीखना। एक क्वेश्चन और लिख देता हूँ, एक क्वेश्चन और लिखता हूँ। If first order reaction has specific reaction rate, Has specific reaction rate of 10 to the power -2। सवाल सुनना, how much time will it take, how much time will it take for 20 gram of reaction, 20 gram of reaction to reduce to 5 gram। क्या क्या बोला है सवाल ने? सवाल ने बोला है कि first order reaction थी, स्पेसिफिक रिएक्शन रेट दे दिया, कितना टाइम लगेगा कि रिएक्टेंट 20 ग्राम से 5 ग्राम हो जाए। सर कुछ अजीब सा लग रहा है। अरे कोई अजीब सा नहीं, सुनना, क्या ये स्पेसिफिक रिएक्शन रेट ये और कुछ नहीं के का वैल्यू है? के के तीन नाम थे ना, बताया था, rate constant, velocity constant, specific reaction rate. हाँ हाँ याद आ गया। तो बस फॉर्मूले में डालो, टाइम पूछा है, अरे सर वही फॉर्मूला क्या, k equals to 2.303 upon T log C naught upon C T। ठीक है ठीक है, तो क्या हम k की जगह लिख दें 10⁻² equals to 2.303 upon T। Sir यही तो निकालना है टाइम, कितना टाइम लगेगा, how much time, log initial concentration कितनी थी 20 ग्राम, कितना हो गया CT, T time के बाद की कंसंट्रेशन 5 ग्राम। क्या दोस्त आप यहाँ से टी का वैल्यू निकाल सकते हैं? क्या दोस्त आप यहाँ से टी का वैल्यू निकाल सकते हैं? सिंपल मैथ्स है, और टी का वैल्यू मैं आपको बता देता हूँ 138.6 सेकंड्स आएगा। टी का वैल्यू कितना आएगा सॉल्व होके 138.6 सेकंड्स। ये तो था मेथड वन, ये तो था इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का मेथड वन। मेथड टू देखना, अच्छा मेथड, एक और लॉजिकल अप्रोच। मान लेते हैं कि सर हमें के गिवन है तो पहले मैं टी हाफ निकाल लूं। यदि टी के गिवन है तो टी हाफ निकाल लूं फर्स्ट ऑर्डर का, कैसे, 0.693 अपॉन 10⁻²। क्या ये सॉल्व करके 69.3 सेकंड हो गया है? क्या ये सॉल्व करके 69.3 सेकंड हो गया है, यस और नो? ओके, अब ध्यान से सुनना सर, मतलब टी हाफ का मतलब फिजिकल सिग्निफिकेंस क्या है? सर टी हाफ का मतलब इतना सा है कि कितने टाइम में रिएक्टेंट आधा हो जाएगा, कितने टाइम में रिएक्टेंट आधा हो जाएगा। सोच के देखना, इनिशियल आपने कितना लिया सर, हमने 20 ग्राम लिया, यानी 20 ग्राम से 10 ग्राम तक जाने में समय कितना लग रहा है? क्या आपको टाइम लग रहा है 69.3 सेकंड्स? यस और नो? आपने इनिशियली 20 ग्राम लिया, 20 ग्राम से 10 ग्राम तक जाने में आपको समय लग रहा है 69.3 सेकंड। कहाँ तक जाना है सर? हमें तो 10 ग्राम से 5 ग्राम जाना है। अच्छा, जब 20 ग्राम से 10 ग्राम जाने में आपको समय लग रहा है 69.3 सेकेंड, तो दोस्तों सेम समय ही तो लगेगा 10 ग्राम से 5 ग्राम जाने में in first order reaction which is 69.3 second.
कैसे सर? आप लॉजिकल सोचिए, लॉजिकल सोचिए। 20/10 का रेशियो भी 2 आएगा और 10/5 का रेशियो भी 2 आएगा। भाई C0 by CT का रेशियो तो सेम है, C0 by CT का रेशियो तो सेम है। कैसे? 20/10 कितना समय? आधा, और 10 से 5 जाने में भी आधा, तो टोटल समय कितना लगा 20 से 5 तक जाने में? सर ऐड कर दीजिए, क्या ये ऐड करके 138.6 सेकेंड्स हो रहा है? क्या आप ये बात समझ पा रहे हैं मैं जो बोल रहा हूँ कि हमें कितना समय लग रहा है? क्या हमने निकाल लिया है? हाँ सर, ये वाला मेथड थोड़ा सा अच्छा लगा। अरे बढ़िया, धीरे धीरे चलोगे तो और अच्छा लगेगा, टेंशन क्यों करते हो। क्या हम सेम कॉन्सेप्ट पे थोड़ा सा आगे चलें? थोड़ा सा लेवल, प्रॉब्लम का लेवल चेंज कर रहे हैं, यानी एक नई वैरायटी ऑफ प्रॉब्लम आप लोगों के बीच ला रहा हूं। चलो सर देखते हैं, आइए नया क्वेश्चन लिखते हैं आप लोगों के लिए। हर क्वेश्चन में मजा आएगा आपको। मान लो कि मैंने इसे लिख दिया, मैं पहले पूरी लैंग्वेज लिखता हूँ। The rate constant K1 and K2 for two different reactions, for two different reaction are 10 to the power 16, ध्यान से सुनना, minus 2000 by T and 10 to the power 15 e to the power minus 1000 by T respectively. Find temperature at which K1 is equals to K2। किस टेम्परेचर पे K1 और K2 का बराबर वैल्यू बराबर हो जाएगा। आइए एक बार सॉल्व करते हैं इस सवाल को। दो रेट कांस्टेंट का एक्सप्रेशन दे रखा है कि K equals to T 10 to power 16 e to power minus 2000 by T, और ये दे रखा है। ध्यान से समझना, आसान है। सर हम K1 और K2 को बराबर कर दें, कर दो। 10 to the power 16 minus 2000 by T is equals to 10 to the power 15 e to the power minus 1000 by T। Yes और नो? ठीक है। क्या हम ऐसा लिख दें कि sir 10 is equals to e to the power 1000 by T। भैया 10 की ताकत 16 था, ये 15 था, खाली एक पावर रह गई, 1000 इधर चला गया, वो 2000 इधर चला गया। अब क्या ले लीजिए, अब सर ln ले लीजिए, तो क्या दोस्त ln 10 is equals to 1000 by T लिख सकता हूँ। और ln को log में बदलने के लिए सर, ln को log में बदलने के लिए 2.303 log 10, log 10 कितना होता है सर, ये तो 1 होता है, ये 1000 बाई टी, तो क्या यहाँ से t का वैल्यू सीधा आ गया 1000 डिवाइड बाई 2.303। यही क्या अपनों का आंसर है। देख लीजिए, क्या इतना बात अपनों को समझ में आया? क्या दोस्त अपने को first order reaction के छोटे मोटे लेवल के क्वेश्चंस करने में कोई तकलीफ हो रही है तो बता दीजिए। नहीं नहीं सर, मजा आ रहा है, बहुत ही शानदार, बहुत ही शानदार, बेहतरीन बात। तो दोस्तों मैं आपको बात बता देता हूँ, अभी अभी यहाँ पर first order reaction कंप्लीट नहीं हुई है। First order reaction part 2, Order reaction part 2 में हम क्या करने वाले हैं, हम कुछ और बेहतरीन सवालों की बात करेंगे, क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे लेक्चर नंबर 6 में। लेक्चर नंबर 6 में क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करने वाले हैं रिगार्डिंग first order reaction, क्योंकि जैसे ही ये टॉपिक स्टार्ट हुआ था तो मैंने आपको क्या बोला था, first order reaction is the very very important for JEE main, JEE advance, NEET, her exam के लिए इंपॉर्टेंट है, हर साल सवाल आता है। तो हम भी कुछ और बेहतरीन सवालों की भी बात करेंगे लेक्चर नंबर 6 में। लेक्चर नंबर 5 I hope आपको मजा आया होगा। मजा आ रहा है तो प्लीज कमेंट करके बता दीजिए। ये सारे चैप्टर्स भी मैंने पढ़ा रखे हैं अपने यूट्यूब चैनल पे, anirudh walia यूट्यूब चैनल पे देख लेना आप, हर चीज़ आपको मिल जाएगी। This is your all time favourite Anirudh Walia. तो दोस्तों अगली वीडियो में बात करता हूँ। मीनवाइल आप मेरे चैनल से सारे वीडियोस देख सकते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सब चीज़ें अवेलेबल हैं, अपलोडेड हैं। So guys stay safe at your home, God bless you all of you. और कोई और चैप्टर ऐसा लग रहा है कि सर साइड बाय साइड ये वाला चैप्टर भी स्टार्ट कर दीजिए, तो प्लीज़ कमेंट करके बता देना, हम वो वाला चैप्टर भी स्टार्ट कर लेंगे। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक keep studying, God bless you all of you, bye bye, take care.